नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं कहानी आंदोलन और उनके प्रवर्तक। तो आपसे पूछा जाएगा कि नई कहानी के प्रवर्तक कौन थे, तो आपको ध्यान रखना है राजेंद्र यादव, मोहन, राकेश और कमलेश्वर। इनको लेखक त्रयी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। या तो इसको आर एम के बोल सकते हो, एम आर के याद रख सकते हो। अ कहानी के प्रवर्तक थे गंगा प्रसाद विमल। अ का मतलब होता है नहीं, तो तुम्हें विमल नहीं खाना चाहिए, मतलब विमल गुटखा होता है ना, ठीक है। सचेतन कहानी, इसके प्रवर्तक थे महीप सिंह, सन भी दिया है। तो देखो सचेतन, ठीक है, सचेतन में शुरू के तीन वर्डों को लोगे तो सचेत, आप सचेत किस चीज़ से रहोगे? महीप, महीप को समझना है, मही, मही मतलब छाछ पियोगे तो आप सचेत रहोगे। सहज कहानी, ठीक है, तो अमृत राय। तो अब जैसे वो बोलते हैं ना, मिलते नहीं सहज में मोती, ठीक है, तो सहज कहानी अमृत राय, मतलब सहज में अमृत नहीं मिलेगा। समांतर कहानी कमलेश्वर। तो देखो तर, तर यानी होता है मतलब वो पानी में डूबा हुआ, तो कमल काय में डूबा रहता है? पानी में। तो समांतर कहानी के प्रवर्तक कौन थे? कमलेश्वर। उसके बाद सक्रिय कहानी राकेश वत्स। अब राकेश यानी क्या होता है? चांद। तो सक्रिय कौन रहता है? चांद रहता है। जनवादी कहानी, तो जनवादी कहानी के प्रवर्तक कौन थे? तो जनवादी लेखक संघ जलेस। इसमें कौन आया? देखो जैसे जनवादी कहानी और जैसे ही जनवादी लेखक संघ, इसमें कौन कौन आते हैं? तो उदय प्रकाश, असद जैदी और राजेंद्र यादव। दोस्तों इनके सबके सन भी दिए गए हैं कि नई कहानी 1956, अकहानी 1960, सचेतन 1964, सहज उन्नीस सौ अड़सठ, समांतर उन्नीस सौ बहत्तर, सक्रिय उन्नीस सौ उनासी और जनवादी उन्नीस सौ बयासी। दोस्तों जानकारी अच्छी लगे तो आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, ऐसी ही वीडियो के लिए मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। धन्यवाद। जय राम जी की जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहो, ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहो। दोस्तों जो मैंने ट्रिक बोली है उन पर फोकस करोगे तो आप याद हो जाएगा। धन्यवाद।